दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको मचलियों से रिलेटेड कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स बताने वाला हूँ जो के बहुत ही अमेजिंग है दोस्तो कि आप जानते हैं कि इस समय दुनिया में फिशेज की लगबग 34,000 से भी ज़्यादा स्पीसिज यानि की परजातिया पाई जाती है जो के बर्ड्स, मैमल्स, एंफिबाइन्स और रेप्टाइल्स इन सभी की परजातियों से ज़्यादा है दोस्तो स्टार फिश और जेली फिश असल में मचली नहीं है बलके ये अलग किरियेचर्स हैं क्योंकि मचली होने के लिए जो शर्त है वो इन में नहीं पाई जाती जैसे गिल्स, बोन्स और इनमें से कोई भी फीचर स्टार फिश या जेली फिश में नहीं पाई जाती सिर्फ इनके नाम में फिश है, असल में ये फिश नहीं है दोस्तों कि आपको मालूम है कि इनसानों में लगबग 10,000 टेस्ट बर्ड्स पाई जाते हैं जिसके हेल्प से हम किसी भी चीज का सौध पैचानते हैं जबकि कैट फिश एक ऐसी मचली है जिसमें लगबग 27,000 टेस्ट बर्ड्स पाई जाती है यहां तक कि इस मचली के पुरे बड़ी में ही टेस्ट बर्ड्स पाई जाती है जिसके हेल्प से यह बिना अपना मुँख खोले भी किसी चीज का टेस्ट कर सकती है दोस्तों कि आपको मालूम है कि सौध अमेरिका की एक ऐसी मचली भी है जो शिकार करने के लिए इलेक्ट्रिक करेंट का इस्तिमाल करती है जी हाँ दोस्तो Electric Fish जिसे हम Electric Eel के नाम से जानते हैं, ये शिकार करने के लिए Electric Current प्रोडियूस करती है, और अगर इसे खटरा महसूस हो, तो ये जान बचाने के लिए जादा Electric Current प्रोडियूस करती है फैक्ट नमबर फाइब दोस्तों मचली की लगबख साड़े चार सो स्पीसीज यानि की परजातियां ऐसी है जो कि अपना सिक्स बदल सकती है जी हाँ दोस्तों जरूरत पढ़ने पे एक मेल फिश फीमेल फिश में बदल सकती है और अगर इस तरह की फिश सिंगल हो तो ये अपना अंडा खुद ही फर्टिलाइस करती है दोस्तों इस तरह के इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें